पूरे एक साल हो गए तेरे पिता जी को इस तुनिया से गए अब तक कैसे तैसे घर का घर चल गया पर अब तो कुछ करना ही पड़ेगा आखिर आखिर तेरी पत्तिक और बच्चे भी तो है उनका भी तो ख्याल रखना पड़ेगा नालाया मा कौन सी मुसीबत आ गई है अभी घर में अरे खाने को तो नहीं तरस रहा है न जब मुसीबत आएगी तब का तब देखेंगे अभी मेरे कंधों पे बोज मठ डाल मा भुक मरी तो नहीं है बेटा पर इसके अलावा और भी बहुत सारी जरूरते होती है उनका भी पूरा होना जरूरी होता है बेटा सब हो जाएगा मा, सब हो जाएगा तू चिंता मत कर ये दिन तेरी चिंता करने के नहीं बलकि अराम करने के हैं जा, जाकर अराम कर मैं बाहर से घूम कर आता हूं जरा कैसे समझाओ इस लड़के को इसके दो अकल पर पंतर ही पड़ गया है मा जी, आप चिंता मत कीजिए मैं कुछ करती हूं इनके दिमाग का इलाज़ अब मैं ही कर पाऊंगी और भाई मतन, कैसा है तू? मैं तो एक दम ठीक हूं श्याम तू सुना, कैसा है? भाई, एक दम अच्छा हूं सब कुछ सही चल रहा है जब से सरकारी लोकरी लगी है ना मेरी तो मेरे तो वाग यह खूल गया है बाई ऐसा पाली की तरफ आ रहा हूं फिर भी कतम नहीं होता ये तो बहुत अच्छी बात है यार श्याम ऐसा तो तू कमा रहा है कभी इस थोड़ा बहुत हम दोस्तों पर भी खर्च कर दिया कर हाँ हाँ क्यों नहीं अच्छा मलन मिलता हूँ है थोड़ी देर में अभी थोड़ा खा मैं मुझे जब भी खर्च करने की बात आती है ये तुरंद खिशक जाता है श्याम पर बच्चों एक दिन तुस्से खर्च करा के ही रहूँगा देख लेना बहुत समय हो गया है अब भूख भी लग रही है घर चलता हूँ कुछ खा कर फिर निकलूँगा दूसरे गाओं की तरफ मालती अरे हो मालती जल्दी से खाना लगा बहुत भूख लगी है घर में कुछ हो तब तो बनाऊंगे न चिंकी के पापा क्या घर में कुछ भी नहीं है पस सुभ़ ही तो मा से बात हुई थी मेरी उसने तो कुछ नहीं बताया मुझे बताएंगी कैसे खाना पीना तो मैं बनाती हूँ तो पता मुझे हो गई है उनको देखिए कुछ काम धंदा करना है तो कीजिए अब और तंगी हालात में नहीं जिया जाता है मुझसे शाम भया को देखिए एक दिन पैसे पैसे के मौतास थे और आज आज पूरे ऐस्वाराम की जीवन जी रहे हैं मालती उसके किस्मत अच्छी थी कि उसको सरकारी नोकरी मिल गई मेरी किस्मत इतनी अच्छी नहीं है मालती और ना ही मेरे पास पैसे हैं कि कुछ काम धंदा शुरू कर सकूँ काम धंदा शुरू करना बाद में पहले कुछ खाने का इंतिजाम करो खाने का इंतिजाम कहां से करूँ, क्या साम के पास जाना उचित होगा, चल कर देखता हूँ, क्या पता मदद कर दे अपकी सोच में पड़ गए हो आप कुछ नहीं मालती, तू रुक, मैं अभी आता हूँ जल्दी आ जाना, कभी घूमने में व्यस्मत हो जाना कहीं किसी के साथ हाँ हाँ ठीक है, बस गया और अभी आया, तू खाने की तयारी कर आज देखता हूँ, यह शाम मदद करता है या नहीं, आज पता चल जाएगा, यह बच्पन का यार कितना साथ देता है शाम, अरे ओ शाम भाई, कहा हो, आ भाई मदद, बता, कैसे आना हुआ मेरे घर की तरफ, थोड़ी जरूरत आ पड़ी है शाम, मेरे घर में चावल दाल आटा, सब खतम हो गया है, अगर थोड़ा चावल दाल दे देता, तो मेरा काम चल जाता यार भादन, तेरे लिए एक दिन की बात तो है नहीं है, तो कुछ कमा था तो है नहीं, आज अकर तुझे मैं कुछ दे भी दू, तो कल तु फेरा जाएका मांगने के लिए, आज तु तुझे दे देता हूँ, पर कल माता आना भाई, मैं पहले ही बता देता हूँ तुझे यहा नाना शाम, रहने दे, मैं कहीं और से इंतजाम कर लूँगा भाई, पर अब तेरे दर्वाजे पर मांगने नहीं आउँगा कभी मेरे यार मालती, लगता है अज खाने का इंतजाम नहीं हो पाएगा, ऐसे ही भूखे रहना पड़ेगा हमें तु कहा सुनने वाला था मेरी, मा, पर क्या करता, मेरे पास तो पैसे भी नहीं है, कैसे दंदा सुरू करूँ मेरे पास तो बस यह 10 रुपे बड़े हैं, जा, जा कर कुछ कर सकता है तो कर ले और हाँ, खाना खा कर जाएए, मैं लक्षम चाची के घर से ले आई हूँ, जब तक हमारी आर्थे किसी से ठीक नहीं हो जाती, वो हमें खाना देती रहेंगी यही तो बहुत अच्छी बात है मालती, ठीक है, मैं अभी निकलता हूँ, अग कुछ काम धंदा की तलाश करता हूँ, मा, तु मुझे वो 10 रुपे दे देना हाँ, हाँ, ठीक है, पहले जा कर खा ले कुछ, फिर निकलना 10 रुपे से कौन सा काम धंदा शुरू हो सकता है, कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा यही, यह औरत यहाँ अकेले क्यों बैठी है, चल कर इसे से पूछता हूँ अरे भाई, यहाँ अकेले बैठ कर क्या कर रही हो, यह बहुत ही सुनसान रास्ता है, यहाँ अकेले रहना ठीक नहीं है मैं तो यहाँ अकल बेच रही हूँ, पांच रुपे का एक अकल, अगर आपको लेना है तो लीजिये, नहीं तो आगे बढ़िये क्या अकल बेच रही हो भला ये भी कोई बेचने की चीज होती है मुझसे आज तक जो भी अकल लेकर गया है वो कभी निराश नहीं हुआ है अच्छा तो ये लो पैसे और दो मुझे भी अकल देखता हूँ कितना काम आती है तुम्हारी ये अकल तुम्हारी अकल है कि कभी किसी काम को जोटा मत समझेना यह तो सब को पता है भाई इसमें कौन सी नहीं बात है तुम कहीं मुर्ख तो नहीं बना रही हो मुझे मुफ्ति की चीजों को कोई भी एहमेत नहीं देता जब इनसान उससी कीमत देता है तब जाके उसका मौल समझता है तुमने भी मुझे इस अगले के कीमत दिया है तो तुमको भी इसका अब मौल समझ में आएगा वह तुमने तो मेरा दिल जित लिया इसी बात पर मुझे दूसरा ग्यान भी दे दो कभी भी अपने रहसे की बाद किसी को मत बताना चाहे वो तुम्हारी पत नहीं क्यों ना हो ठीके बहन धन्यवाद आपका अब मैं चलता हूँ एक बाद हमेशा ध्यान रखना हमारे आसपास धन कमाने के बहुत सारे विकल्प होते हैं पर हम उसे छोटा या कुछ और समझ कर नजर अंदास कर देते हैं मैं तुम्हारी बात बहुत अच्छे से समझ गया हूँ बेहन मेरी परेशानी तुमने हल कर दी अब मैं चलता हूँ अरे मदन मेरे खेत में काम करने के लिए एक मज़दूर चाहिए कोई हो तो भेज देना कोई क्यों सेड़ जी मैं ही कर दूँगा अगर आप कहते हो तो तू करेगा पर तू तो इन छोटे कामों से दूर भागता है ना कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता सेड़ जी वा मदन तूने ता मेरा दिल जीत लिया कल से आ जाना काम पर और हाँ मुझे अपनी खेतों का काम बहुत ही जल्द खतम करना है तो समय पर आ जाना मैं समय पर आ जाऊंगा सेड़ जी चलता हूँ देख मदन ये पूरा खेत खोदना है आज आज में ही इस काम को कर देगा तो मैं तुझे पूरा एक चान्दी का सिक्कत दूँगा ठीक है सेड़ हो जाएगा आप बस जाहिए और शाम को वापस आईए फटा फट से इस काम को निपड़ा देता हूँ ये एक चान्दी के सिक्की का सवाल है भाई ये तो सोने का सिक्का है मेरे तो बाग यही खुल गए पर ये तो सेड़ के खेत में मिला है तो खजाना भी सेड़ का ही हुआ नहीं नहीं मेरी किस्मत ने मुझे एक खजाना दिया है ये मेरा ही है लेकर चलता हूँ इसे मालती मालती ये देख सोने के सिक्के अब हमारे पास भी सब कुछ होगा इतने सारे सोने के सिक्के का से लिया है आप वो सब छोड बस अब अच्छे दिन के सपने पूरे हुए अपने हमारे पास में नया घर नए कपड़े नई गाड़ी सब कुछ होगा मदन में कुछ महीनों में ही नया घर बनवा लिया नई गाड़ी भी ले ली ये देखकर उसकी पडोस वाली सुधा जलने लगी थी क्या कर रही है सुधा मैं तेरे तरह कोई अमीर थोड़े ना हूँ कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा जीवन जीनने के लिए हर किसी के भागय में भागय की कमाई थोड़े ही होती है मालती वैसे तुन्हें बताया नहीं कि मदन भाई साब के पास अचानक से इतना धन कहां से आया ये बात तो मैंने भी पूछी थी पर उन्होंने बात को हिटाल दिया भला ऐसे कौन सी बात है जो अपने पत्री से भी नहीं बता सकते कहीं कहीं धन चोरी से तो नहीं आया नहीं नहीं सुधा वो छोरी नहीं कर सकते फिर भी आज मैं जरूर पुछूँगी कि ये धन कैसे मिला उनको सुनिये आज आपको बताना ही होगा कि ये धन आपको कैसे मिला ये तो रहसी की बात है और उस औरक ने मुझसे कहा था कभी भी अपने रहसे की बाद किसी को मत बताना चाहे वो तुम्हारी पत नहीं क्यों ना हो क्या सोचने लग गए बताईए न दरसल मुझे ये सिक्के उत्तर दिशा में जो पेड मिला था वहीं बैट के भगवान से प्रात्ना कर रहा था कि मुझे कुछ धन दे दे और तभी उस पेड से ये सोने के सिक्के गिरे और मैं उसे लेकर आ गया बस इतने ही सी बात थी अच्छा तो ये बात है अब मैं समझे कर सुबह मैं भी जाऊंगी और धन लेकर आऊंगी हे भगवान मुझे भी थोड़ा धन दे दो बहुत तंगी जल रही है हाई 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 मेरा तो सीरी फुट गया ये ये पेड तो सीर फोड़ने वाला है सुधा बहन लालच बुरी भला होती है कभी किसी के धन को देखकर लालच नहीं करना चाहिए समझी ये तो मैंने बस ऐसे ही बता दिया था कभी भी कोई पेड किसी को धन नहीं देता धन आता है अपनी किस्मत से या मेहनत से समझ गई मदन भाई साहब अब मैं कभी ऐसा नहीं करूँगी आप सब भी किसी के धन को देखकर लालच नहीं करें अपनी खमाई पर भरोजा रखिए और हाई इस चैनल को सब्सक्राइब किये भी न मत जाएएगा मैं चल्दी ही आप से फिर मिलूंगी